Good morning friends, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. आप जानते हैं कि वायरल Hepatitis बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। आप ये भी जानते हैं कि यही सीजन है, that is गर्मियों का महीना, जिसमें वायरल Hepatitis सबसे ज्यादा फैलती है। ये बात बिल्कुल सही है कि वायरल Hepatitis अपने आप ठीक होने वाली प्रॉब्लम्स में से है, लेकिन कभी-कभी ये जानलेवा हो सकती है। इसलिए आज मैं वायरल Hepatitis के जनरल कंसेप्ट के बारे में बात करूंगा। नाउ अगर हम ध्यान से देखें कि पहले जो वायरल Hepatitis होती थी और जिसके चलते इतनी सारी प्रॉब्लम्स होती थी, over a period of time ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये कम हुई हैं। ये प्रॉब्लम्स जो कम हुई हैं उसके मुख्य जो कारण हैं वो चार हैं। नंबर एक, वैक्सीनेशन अवेलेबल है। इसका मतलब आप हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस ए का अगर वैक्सीनेशन लगाते हैं तो ये बीमारी आपको नहीं आएगी, ये वायरस आपको नहीं आएगा। नंबर दो, आपको अवेयरनेस है डिजीज की, तो आप जानते हैं कि हमें ये काम नहीं करना है, नहीं तो इस तरह की प्रॉब्लम होने की संभावना है। चाहे वो क्लीनलीनेस हो, चाहे पर्सनल हाइजीन हो, इन चीजों से वो आप ठीक रखेंगे तो Hepatitis होने की संभावना कम होगी। नंबर तीन, जो लाइफस्टाइल प्रैक्टिसेस हैं उनके इंप्रूव होने के कारण over a period of time जो वायरल Hepatitis के इंसिडेंस में कमी आई है। इसके अलावा जो बहुत इफेक्टिव मेडिसिन अवेलेबल हो गई हैं, इसके चलते बहुत सारी प्रॉब्लम्स जो हेपेटाइटिस बी या सी लेके चलती थी उनमें रीजनेबल या बहुत अच्छा कंट्रोल आया है। नाउ कुछ सच्चाई है जो आपको समझने की जरूरत है। नंबर वन, अगर हम ध्यान से देखें कि जो Hepatitis का जहां तक सवाल है, वास्तव में ये वायरस करते हैं, इसीलिए इसका नाम वायरल Hepatitis है। जो वायरल Hepatitis है वो दो तरह की होती है। Number one is the blood borne, वो वायरसेस जो खून के जरिए आते हैं, जो खून के जरिए आने वाले वायरसेस हैं उनको कहते हैं ब्लड बॉर्न वायरसेस। ये होते हैं हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी, ये दोनों वायरस खून के जरिए से आते हैं। सेकंड are the food और वाटर बॉर्न, इसका मतलब ये खाने पीने की चीजों से आते हैं, पानी से आते हैं, इन्हें कहते हैं फूड बॉर्न और वाटर बॉर्न वायरस। इसमें आते हैं hepatitis A and hepatitis E. तो हेपेटाइटिस बी और सी ब्लड बॉर्न है, हेपेटाइटिस ए और ई वाटर बॉर्न है, जो पानी या खाने से आएंगे। नाउ अगर आप ध्यान से देखें कि कोई भी हो, चाहे वो हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन हो, चाहे ए का हो, चाहे ई का हो, हो किसी का भी, जो सिम्टम्स हैं ऑलमोस्ट सिमिलर हैं, बहुत थोड़ा सा फर्क है बट ऑलमोस्ट सिमिलर सिम्टम्स हैं जो ये लेके आते हैं। इन the sense कि सबसे पहले बुखार आएगा, बुखार के साथ बहुत सारी थकान लगेगी, इसके साथ पेट में दर्द आएगा। ये तीन सिम्टम सबसे पहले आते हैं। कभी कभी इसके साथ जोड़ों में दर्द आ सकता है और लेट्रिन का रंग कुछ व्हाइटिश रंग का हो जाता है, that is the fact. और इसके साथ ही आप देखेंगे कि जी मिचलाना शुरू हुआ या वॉमिटिंग चालू हो जाती है और भूख पूरी तरह से गायब हो जाती है। और जब ये पूरे सिम्टम्स सामने आ गए तो आप अचानक से देखेंगे कि आपकी जो पेशाब है या यूरिन है वो बहुत डार्क कलर की हो गई और आंख में हल्का सा पीलापन दिखाई दे गया। तो ये पूरा सीक्वेंस है जिस सीक्वेंस में वायरल हेपेटाइटिस के सिम्टम्स आते हैं, बुखार से लेके पीलापन आने तक, और ये ऑलमोस्ट सभी वायरसेस में सिमिलर होते हैं, बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता है। नाउ अगर आप ध्यान से देखें कि जो हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई है, जो दोनों के दोनों वाटर या I mean food borne infections हैं, अगर इसके चलते वायरल हेपेटाइटिस हुई या पीलिया हुआ तो निन्यानवे परसेंट जो पेशेंट्स हैं वो बिना किसी प्रॉब्लम के रिकवर हो जाते हैं कुछ हफ्तों में, कभी कभार थोड़ा ज्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन वो पूरी तरह रिकवर हो जाते हैं। एंड साइंस ऐसा मानती है कि पीछे से Liver में कोई भी डैमेज नहीं छूटता, या जिसे कहते हैं कोई भी रेसिडुअल डैमेज नहीं छूटता। इसका मतलब अगर वाटर बॉर्न इंफेक्शन के चलते हेपेटाइटिस ए या हेपेटाइटिस ई के चलते पीलिया हुआ तो हफ्तों में ये बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, और नॉर्मल हो जाएगा तो Liver एकदम स्वस्थ हो जाएगा, पीछे कुछ भी डैमेज नहीं होगा। लेकिन यही सच्चाई हेपेटाइटिस बी या हेपेटाइटिस सी के बारे में नहीं है। अगर ये इंफेक्शन हुए तो it is quite possible कि कुछ पेशेंट्स ऐसे हैं जिन्हें पीछे से क्रोनिसिटी डेवलप हो जाती है। इसका मतलब ये वायरस बॉडी में ही रह जाता है और अंदर ही अंदर जो Liver है उसको दीमक जैसा डैमेज करते चला जाता है, और अगर दीमक जैसा डैमेज करते चला जाएगा तो over a period of time जो Liver है वो डैमेज होगा, तो क्रॉनिक हेपेटाइटिस होगी, सिरोसिस Liver डेवलप हो जाएगी। और ये बात सही है कि लिवर कैंसर का जो रिस्क है वो हमेशा ऊपर की तरह जाएगा। तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये दो ही जो डिफरेंस हैं दोनों किस्म के वायरसेस में, one what is the mode of transmission, ये फैलते कैसे हैं, और नंबर वन कि रिकवरी कैसी होती है और क्रॉनिसिटी होती है कि नहीं होती। तो एक ग्रुप जैसे मैंने कहा हेपेटाइटिस बी है, हेपेटाइटिस सी है जो ब्लड बॉर्न है, और दूसरा ग्रुप हेपेटाइटिस ई है और हेपेटाइटिस ए है जो फूड या वाटर बॉर्न है। तो डिफरेंस यही है कि कैसे फैलते हैं और इनकी रिकवरी कैसी होती है। नाउ फैलने को अगर आप ध्यान से देखें तो जैसे हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस ई है, वास्तव में ये जो वायरसेस हैं उस व्यक्ति की लेट्रिन में होते हैं जिसको इनका इंफेक्शन है। मान लीजिए कोई पेशेंट है जिसको हेपेटाइटिस ए के चलते पीलिया है या हेपेटाइटिस ई के चलते पीलिया है, तो वो जो लेट्रिन पास कर रहा है या स्टूल पास कर रहा है उसमें ए या ई का वायरस होगा। और ये जो वायरस है ये किसी भी तरह जो है ना अगर स्प्रेड होता है, चाहे वो पानी में पहुंच जाए, चाहे वो खाने की चीजों में पहुंच जाए, तो वो फीको ओरल रूट के चलते दूसरे व्यक्ति को इन्फेक्ट करने की कोशिश करता है। नो प्रॉब्लम ये है कि ये जो वायरसेस हैं इतने ज्यादा पोटेंट हैं कि अगर बहुत माइक्रोस्कोपिक अमाउंट भी आपकी बॉडी में पहुंच जाती है, माइक्रोस्कोपिक यानी बहुत टाइनी अमाउंट जो कि अनरिकॉग्नाइजेबल है, वो भी अगर आपकी बॉडी में पहुंच जाती है थ्रू the faecal material और थ्रू the water, तो आपको जॉन्डिस होने का जो खतरा है वो बहुत ज्यादा हो जाता है। तो अगर हम ध्यान से देखें कि जो हेपेटाइटिस ए और ई जो वाटर एंड फूड बॉर्न है, ये कैसे फैलेंगे? फैलेंगे अगर कंटामिनेटेड वाटर है, अगर पानी में गंदगी है उससे फैलेंगे। जो कंटामिनेटेड फूड है, जो आप खाते हैं चीज, उसमें कंटामिनेशन हुआ उससे फैलेंगे। कोई भी आपने बेवरेज इस्तेमाल किया उसका कंटामिनेशन हुआ उससे फैलेंगे। साइंस ऐसा मानती है कि जो क्लोज पर्सनल कांटेक्ट हैं उनसे भी फैलने का डर होता है। इसका मतलब यह है कि घर में अगर एक लोग को जॉन्डिस हुई तो बाकी लोगों को भी जॉन्डिस होने का खतरा बढ़ जाएगा अगर हेपेटाइटिस ए या हेपेटाइटिस ई है तो। इसके अलावा अगर कोई इंफेक्टेड पर्सन है वो सेक्सुअल कांटेक्ट करता है तो उससे भी जो हेपेटाइटिस ए एंड ई है दोनों के फैलने का खतरा होता है। Now the next one is the hepatitis B. जो हेपेटाइटिस बी बेसिकली जो वायरस है वो उसी व्यक्ति के शरीर में होगा जिसको हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन है। ये इसके ब्लड में होगा, ये सीमेन में होगा, ये वेजाइनल सिक्रीशंस में होगा, इन बॉडी के जो अदर बॉडी फ्लूइड्स हैं उनमें भी हेपेटाइटिस बी का कीटाणु होगा। तो इसलिए ये जो कीटाणु है एक से दूसरे व्यक्ति को तभी फैलेगा जब वो व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति में इन चीजों के जरिए से कांटेक्ट में आता है। इसका मतलब यह है कि कांटेक्ट में आया या ये बॉडी फ्लूइड्स जो है ना कांटेक्ट में आए तो वास्तव में हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन फैलेगा। फॉर एग्जांपल, अगर कोई इंफेक्टेड जो पर्सन है वो सेक्सुअल कांटेक्ट बनाता है किसी नॉन इंफेक्टेड पर्सन से तो थ्रू the sex ये ट्रांसमिट हो जाता है। कोई कंटामिनेटेड नीडल है जो आप इंजेक्शन लगवाते हैं उसमें हेपेटाइटिस बी का कंटामिनेशन है, ये ट्रांसमिट हो जाता है। कोई पर्सनल आइटम्स आप यूज करते हैं, जैसे आप रेजर यूज करते हैं, टूथब्रश यूज करते हैं, इन किसी उस व्यक्ति का है जिसको हेपेटाइटिस बी है, आपने यूज किया, ये कीटाणु आपको फैल जाएगा। आपने कोई ब्लड ट्रांसफ्यूजन कराया और उस ब्लड में टेस्ट नहीं किया गया कि कहीं हेपेटाइटिस बी तो नहीं है, ये आपको फैल जाएगा। अगर आपने कोई भी सर्जरी इस तरह के I mean किसी सिस्टम में कराई जहां स्टरलाइजेशन प्रॉपर नहीं है तो it is quite possible कि हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन आपको हो जाए। हेपेटाइटिस बी कितना खतरनाक है इससे आप समझिए कि साइंस ऐसा मानती है कि अप्रोक्सीमेटली पच्चीस परसेंट पीपल जिन्हें हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन है उनकी पर ईयर लगभग डेथ हो जाती है। इसका मतलब अगर हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन हुआ तो पच्चीस परसेंट पेशेंट्स के लिए ये लीथल हो जाता है एंड जानलेवा हो जाता है। Now the next one is hepatitis C.
जैसा हेपेटाइटिस बी ब्लड बॉर्न है, ऐसा ही हेपेटाइटिस सी भी ब्लड बॉर्न है। इन the sense कि जो हेपेटाइटिस सी का जो इंफेक्शन है ये भी खून के थ्रू ही फैलता है, ये पानी या खाने से नहीं फैलता। हेपेटाइटिस सी हेपेटाइटिस बी की तरह खून से ही फैलता है। ये फैलेगा कैसे? ये फैलेगा सेक्सुअल कॉन्टैक्ट से। अगर किसी व्यक्ति को हेपेटाइटिस सी है और वो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट करता है किसी नॉन हेपेटाइटिस सी पे पर्सन से, उसको फैलने की संभावना रहेगी। जो आप नीडल शेयर करते हैं उनसे फैलने की संभावना रहेगी। जैसे मैंने कहा कि आप रेजर इस्तेमाल करते हैं, टूथब्रश इस्तेमाल करते हैं, टेटूज बनवाते हैं, इन सबसे इसके फैलने की संभावना होती है। The most common reason basically is the blood transfusion. जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है, चाहे वो किसी भी रीजन के लिए हो, आपको खून की कमी हुई आपने खून चढ़वाया, आपके कोई ऑपरेशन हुआ आपने खून चढ़वाया, आपका कोई एक्सीडेंट हो गया आपको खून, आपने खून चढ़वाया, किसी भी रीजन के लिए आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन हुआ और उस ब्लड जो आपके लिए चढ़ा उसको प्रॉपर टेस्ट नहीं किया गया हेपेटाइटिस सी के चलते, इन उस ब्लड में अगर हेपेटाइटिस सी का कीटाणु है तो आपको हेपेटाइटिस सी का इंफेक्शन हो जाएगा। ऐसे ही कोई भी ऑपरेशन आप कराते हैं उस सिस्टम में जहां टेस्ट प्रॉपर नहीं हो रहे हैं फॉर हेपेटाइटिस सी, तो it is quite possible कि आपको हेपेटाइटिस सी का इंफेक्शन हो जाए। ऐसे ही मां से बच्चे को हमेशा फैलने का डर रहता है, चाहे वो हेपेटाइटिस बी हो चाहे वो हेपेटाइटिस सी हो, दोनों के दोनों जो ब्लड बॉर्न इंफेक्शन है ड्यूरिंग डिलीवरी मां से बच्चे को फैल सकते हैं। तो अगर हम ध्यान से देखें, जो वायरल हेपेटाइटिस है in India is a very common problem. जो वायरल हेपेटाइटिस है वो हम सामान्य पीलिया के लिए कहते हैं। जो वायरसेस करते हैं पीलिया या वायरल हेपेटाइटिस, वो दोनों तरह के होते हैं, जो खून से फैलने वाले और खाने या पीने की चीजों से फैलने वाले। जो खाने से और पीने से फैलने वाले हैं वो बेसिकली हेपेटाइटिस ए हैं और हेपेटाइटिस ई हैं। ये निन्यानवे परसेंट पेशेंट्स इनसे आसानी से बाहर निकल आते हैं, ठीक हो जाते हैं, इन कोई पीछे डैमेज नहीं छोड़ता। लेकिन जो हेपेटाइटिस बी एंड सी हैं, जो खून के जरिए से आते हैं, ये कुछ पेशेंट्स में ठीक तो होते हैं, लेकिन कुछ पेशेंट्स में ये जो कीटाणु हैं ये शरीर में ही रुक जाते हैं, Liver को दीमक जैसा डैमेज कर देते हैं और क्रॉनिसिटी करने की ताकत रखते हैं। तो हेपेटाइटिस बी और सी के ट्रांसमिशन एंड प्रॉब्लम्स को समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है, जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.